हेलो दोस्तों आज को इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारा हूँ कि जब कभी आप अपने वाट्सेप पर वाट्सेप में आप किसी को भी फोटो ये वीडियो आप अपनी सेंड करते हो तो आपको बार-बार इसे जो है HD के इस बटन पर आपको सेलेक्ट करके इसे HD क् आपको इसे सेंड करना होता है तो आपको मैं ऐसी एक सेटिंग बताने वाला हूँ कि आपको इस HD के आपशन पर स्लेक्ट करने की जरुवत बिल्कुल भी नहीं है आप आगे से कभी भी किसी को भी फोटो वीडियो सेंड करेंगे तो वो HD की क्वालिटी में सेंड होगा तो आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वालों तो चलिए वीडियो कम शुरू कर लेते हैं देखी दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तुम आपने WhatsApp से बाहर आ जाता हूँ अब यहाँ पर आपको करना यह है कि आपको आपने WhatsApp को ओपन करना है WhatsApp में आपको सबसे उपर की साइड यह 3.0 का यह उप्शन टैप करना है अब इसमें आपको यह सेटिंग का यह उप्शन है सेटिंग पर टैप करना है अब देखे इसमें आपको नीचे की साइड उप्शन मिल दाता है यह वाला Storage and Data का इसे टैप कर लेना है अब देखे इस वाली पेज में आपको नीचे Media Upload Quality इसे आपको सेलेक्ट करना है अब देखे इस वाली पेज में आपको नीचे HD Quality का यह उप्शन है इसे सेलेक्ट कर लेना है और नीचे Save का यह बटन सेलेक्ट करना है तो दोस्तों आपका यह media upload quality के नीचे HD quality लिखा हुआ इस तरीके से आ जाएगा अब दोस्तों यह setting देखी काम कैसे करेगी मैंने आपको जो starting में बताया था कि आपको बारबर HD का बटन आपको ओपर की side में दवाना पड़ता है जब भी आप किसी को photo या video send करते हैं ठीक है तो आप यह setting एक बार HD quality में यह setting आप save कर देंगे तो इससे क्या होगा कि आप आगे से कभी भी किसी को photo या video send करेंगे तो वो HD quality में ही जाएगा ठीक है तो यह setting आपको कैसे लगी इस setting को आप अपने फोन में जरूरी यूज़ करके देखेगा और हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलेगा